आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम आपके लिए बात करेंगे जून 2023 के एग्जामिनेशन फॉर्म के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि कल मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया था कि जून 2023 का एग्जामिनेशन फॉर्म रिलीज़ किया जा चुका है। उसमें कुछ जो बड़े चेंजेस किए गए उसमें सबसे बड़ा चेंज था आपका एग्जामिनेशन फ़ीस के बारे में। उसके ऊपर काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे थे जिनका तरफ से क्वेश्चंस आए जो कि और ज़्यादा जानना चाहते हैं एग्जामिनेशन फ़ीस के बारे में। तो उसके ऊपर ही आज की हमारी वीडियो है जिसमें मैं आपको क्लैरिफिकेशन दूंगा कि किस तरीके से आपकी एग्जामिनेशन फ़ी किस किस स्टूडेंट की इंक्रीज होने वाली है और कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन पर इसका इफेक्ट जो है वो नहीं पड़ेगा। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। तो वीडियो की आप सीधा शुरुआत करते हैं। वो एग्जामिनेशन फॉर्म है जिसमें आपको मैंने इसके बारे में पूरी जानकारी आपको एक एक पॉइंट के बारे में पहले ही समझा चुकी है। आप मेरी पिछली वीडियो देख सकते हैं अगर आपको पूरी और अच्छी तरीके से इसके बारे में जानना है। आज की वीडियो में हम सिर्फ एग्जामिनेशन फॉर्म की फीस के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर फीस का पूरा स्ट्रक्चर दे रखा है। सबसे पहले तो ये जानना जरूरी है कि अगर आपने जनवरी 2023 से पहले एडमिशन लिया है, अगर आपने जनवरी 2023 से पहले एडमिशन लिया है का मतलब है कि अगर आपने जून 2022 में, December जनवरी 2021 में, जनवरी 2022 में, यानी कि जनवरी 2022 से पहले अगर आपने एडमिशन लिया है या re-registration करवाया है तो आप पर ये जो फीस इंक्रीज हुई है उसका कोई इफेक्ट जो है वो नहीं पड़ने वाला है। क्योंकि यहाँ पर जो पहला कॉलम है फीस का उसमें बताया गया है कि prescribed fees for students admitted before 2023 January, यानी कि जनवरी 2023 से पहले एडमिशन लेने वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए जो फीस है वो 200 रुपीज पर कोर्स है, चाहे उनका थ्योरी सब्जेक्ट है, प्रैक्टिकल का है या फिर लैब का सब्जेक्ट है। यानी कि जनवरी 2023 से पहले अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी पिछली वाली जो दो सौ रुपये पर कोर्स के हिसाब से फीस थी वही अभी भी है। जो चेंज हुआ है वो हुआ है उनके लिए जिन्होंने जनवरी 2023 में एडमिशन लिया है या फिर आगे आने वाले सेशंस में, चाहे जो जून 2023 हो या फिर आपका जनवरी 2024 हो, यानी कि आगे जनवरी 2023 और उसके बाद जो एडमिशन लेंगे उनके लिए जो फीस है उसमें बदलाव किया गया है। अब उसमें क्या बदलाव किया गया है? सबसे पहले अगर आप एग्जामिनेशन फॉर्म आपका किसी को थ्योरी सब्जेक्ट का देना है तो उसमें आपकी दो सौ रुपये फीस ही है, यानी कि अगर आपका थ्योरी सब्जेक्ट का आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरना है तो उसमें भी कोई चेंज नहीं किया गया है। उसमें आपको दो सौ रुपये पर कोर्स के हिसाब से जो कि पहले आप देते थे वही देना है। लेकिन प्रैक्टिकल फीस और प्रोजेक्ट फीस में थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है। अगर चार क्रेडिट का आपका प्रैक्टिकल है तो आपको तीन सौ पर कोर्स के हिसाब से देना होगा, यानी कि सौ रुपए का इंक्रीज कर दिया गया है। अगर चार क्रेडिट से अबव है, यानी कि छह क्रेडिट का आपका प्रैक्टिकल है या आठ क्रेडिट का आपका प्रैक्टिकल है तो आपको पांच सौ रुपए पर कोर्स के हिसाब से देना है, यानी कि तीन सौ पर कोर्स के हिसाब से इसको इंक्रीज कर दिया गया है। प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो अगर चार क्रेडिट का प्रोजेक्ट है तो आपको तीन सौ पर कोर्स देना है और चार क्रेडिट से ऊपर का है तो पांच सौ पर कोर्स देना है। अब इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन है जो कि काफी सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं जिन्होंने पहले अपना कोई लैब का कोर्स लिया हुआ है, कोई प्रोजेक्ट का कोर्स लिया हुआ है और वो पूछ रहे हैं कि उनकी फीस में भी क्या इंक्रीज हो गया है, उनका प्रोजेक्ट में या उनके प्रैक्टिकल में कोई इंक्रीज हो गया है। तो जैसा कि मैंने बताया कि जनवरी 2023 से पहले अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपको इसके ऊपर कोई ध्यान देने की जरूरत ही नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा चिंता करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि आपके लिए नहीं है। अगर आपने जनवरी 2023 में एडमिशन लिया या उसके बाद एडमिशन लेंगे तब आपके लिए ये लागू होता है। और उसमें भी जैसा कि यहाँ पर बताया गया है कि प्रैक्टिकल फीस में के बारे में, यानी कि अगर आप प्रैक्टिकल एग्जाम जो है वो देते हैं, जैसे कि बीसीए एमसीए के स्टूडेंट जो होते हैं उनको प्रैक्टिकल का एग्जाम देना पड़ता है, तो उनके लिए ये फीस जो है वो इंक्रीज की गई है। कुछ बीएससी के स्टूडेंट है जो कि इसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो उनके लिए अलग तरीके का शेड्यूल होता है, जहां पर वो अपने स्टडी सेंटर में सात दिन या चौदह दिन की क्लासेस लेते हैं और अपना जो प्रैक्टिकल है उनको कंप्लीट करते हैं। उसमें उनको पहले भी कोई फॉर्म नहीं भरना पड़ता था, सिर्फ रजिस्टर करना होता है स्टडी सेंटर में जाकर और कोई अलग से पेमेंट नहीं करनी पड़ती। लेकिन बीसीए एमसीए के कुछ ऐसे प्रैक्टिकल्स हैं जो कि आपको उनके लिए एग्जामिनेशन फॉर्म भरना पड़ता है, तो उनके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। ठीक, तो आप इस वीडियो को बार-बार देख सकते हैं अगर आपके मन में कोई भी किसी भी तरीके का प्रैक्टिकल फीस के बारे में या फिर आपकी एग्जामिनेशन फीस के बारे में कोई डाउट है। जैसा कि मैंने बताया जनवरी 2023 से पहले अगर आपने एडमिशन लिया है तो आपका वही चलेगा दो सौ रुपये पर कोर्स जो कि अभी तक चल रहा था। जनवरी 2023 में एडमिशन लेने वाले या उसके बाद आप जो एडमिशन लेंगे उन STUDENTS के लिए जो फीस है उसमें इंक्रीज किया गया है, वो भी थ्योरी एग्जाम की फीस में इंक्रीज नहीं किया गया है। इंक्रीज जो किया गया है वो प्रैक्टिकल फीस में और प्रोजेक्ट फीस में किया गया है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।